Hey guys, welcome or welcome back to my channel Effective Arts Classes आज ती वीडियो दे विच आपा एक नवा क्यूकार्ट डिसकस करांगे जेडा की May to August 2022, हाँ जी बिल्कुल सही सुनया माई, जून, जुलाई ते August दे विच जड़े क्यूकार्ट्स पुछे जाने है उन्ना चो कुछ 7-8 क्यूकार्ट्स जड़े ने कनफर्म हो चुके ने जड़े की स्टूडेंट्स तो पुछे जा चुके ने उन्ना क्यूकार्ट्स विच जो है एक है सो अपनी तेयारी नवे क्यूकार्ट से करनी स्टार्ट कर दो दो Q-Cards already मेरे चैनल ते अपलोड हो चुके, this is third one, and fourth Q-Card अभी तुवानू आज इवनिंग तक मल जेगा, right? so without further ado, video नू start कर दिया, Q-Card अपने कुल क्या है, guys, describe an introvert person, introvert ना मतलब तो उनू सारे नू पता ही होएगा, introvert क्या होएगा, एक shy person, जेडा की, बहुत जल्दी किसी नाल उपन अपना होवे, ठीक है, जेडा जादा किसी नाल गलना करदा होवे, क्या होएगा, आपने कौल introvert person, extrovert, introvert आपा यूस कर दिया, well I am an extrovert person, well I am an introvert person, हाना आपने Q-Card जेविच आपा यूस कर दिया, आपने क्या एक introvert person बारे दसना है, इस देविच जेविच एक कवर करने है, केडी केडी है, who is this person, हो केडा person है, how well you know him, तुसी किन्नी अच्छी तरह उसनों जान दे हो, what makes him और हर introvert, केडी ऐसी गल है, चेडी की उना नू की बना दिया, introvert बना दिया, what would you suggest him, हर, what would you suggest him, हर, तुसी उना नू की suggest करोगी, okay, sample answer देख लेने हां guys, well we live in a world where basically three types of people live, well, आपा उस वर्ल दे विच रहने है, उस दुनिया दे विच रहने है, वेर, जित्थे basically, आम तोरते तिन दरादे जड़े people हैं, okay, यह रहन देने, right, firstly they are ones, who are very open and become friends with almost everybody, firstly, ओहो लोग ने जड़े की, बोज़े की open हुन देने, मतलब जड़े की extrovert person हुन देने, social butterflies हुन देने, ठीक है, firstly they are ones, who are very open and become friends with almost everybody, and ओह की कर देने, हर किसे नू अपना की दोस्त बना लान देने, ठीक है, after that we have individuals, उस तो बाद आपने पास कुछ इंड़ेजल्स हैं, who are totally opposite to them, जड़े की इनना तो की हैं, बिल्कुल उल्टे ने, these type of people don't even like to talk unnecessary with others, इस तरह दे जड़े लोग हुन देने, ओहो किसे नाल फालतु गल करना पसंद ही नी कर दे, ठीक है, unnecessary हो की है, टॉक नहीं कर दे, and there is this third category to which actually I belong, it is ambivert, एक थर्ड केटेगरी भी है, जड़े विच असल मैं बिलोंग करदा हां, या फिर कर दी हां, ओ केड़ी है, ambivert केटेगरी है, ambivert लोग केड़े हुन देने, जड़े की introvert भी हुन देने, ते extrovert भी हुन देने, किसी situation दे विच क्या है, मतला वो hesitate फील कर देने, ठीक है, जित्यों नहीं comfortable फील कर दे हो, किसी नहीं गल नहीं कर दे, but in some situations, बहुत जल्दी, जड़ा होरा नल क्या है, ओपन अप हो जान देने, ठीक है, people like me, has a balance of both extrovert and introvert features in their personality, people like me, मेरे तरा दे जड़े लोग ने, has a balance of both extrovert and introvert features, ओना दे विच क्या है, इस balance है, किस दा extrovert, introvert features दा, ठीक है, ओना दी personality दे विच, for us, सादे लही, it depends upon the situation, how we react, ठीक है, सादे लही क्या है, depend कर दा, situation दे, किसी किस तरह react कर दिया, however, हाला कि, here, I'd like to speak about one of my cousins, who has a very reserved nature, ठीक है, आज इते मैं किस दी गल करांगा, या फेर करांगी, about one of my cousins, अपने काजन दी गल करूंगी, या फेर करूंगा, guys, इक गल क्लियर करदा, जिते आप one of वला, यूस कर दिया, वैसे में हैं चीज अपनी हर वीडियो दे बिच एक्स्प्लें कर दिया, क्योंकि बहुत सारे जड़े बच्चे हैं, से मिस्टेक कर दे हैं, ठीक है, जद भी अपने कोल one of वला आंद है, जड़ा अपने कोल बाच्चों सबजेक्ट आंद हो के आंद, अपने कोल हमेशा फ्लूरल अंद है, ठीक है, कि बहुत सारे कजन्स वीचों में एकदी गल कर रही हैं, वैसे वेरी रिजर्फट नेचर, उज़ा क्या एक रिजर्फट नेचर है, मतलब क्यों एक इंट्रोबर्ट परसन है, His name is Tushar, उज़ा क्या नाम है, Tushar, He is my maternal uncle's son, ओ क्या है, मेरे मामा जीदा की है, बेटा है, I never seen him talking even at his neighborhood, मैं उसनु उज़े नेबर्फट दे विच भी कदी किसे नल गल कर देया, नहीं सुनया, He never expresses his feelings or emotions with anybody, no matter how big the problem is, ओ कदी भी जड़े अपनी feelings या emotions और किसे नल शेयर नहीं कर दा, no matter, फिर चाहे how big the problem is, फिर चाहे किन्नी वड़ी problem होई, ओ हो, अपनी जड़े emotions है, feelings है, कोई दर्द है, कुछ है, मतलब ओ किसे नल शेयर नहीं कर दा, but I admit that he is such a genius, but मैं ही जरूर admit करूंगी कि introvert होंदे अबावजूद, ओ एक genius इंसान है, that he got placed in a reputed MNC at Bangalore, ठीक है, कि यो कि है, बहुत अच्छी MNC के reputed MNC दे विच की है, उसनों, ओ पोस्टिंग हुई, उसनों जॉब मेली है, गैस इते तुसे एक चीज एड कर सक देओ, इते तुसे क्या लेख सक देओ, beside being an introvert person, ठीक है, beside, being an introvert, ठीक है, कि एक introvert person हों दे बहावजूद भी क्या है, उसने एक reputed MNC दे विच की है, जोब लेली, he was the most intelligent kid in our family, ओह कि या साथी family दे विचो, entire family दे विचो, बहुत ही intelligent kid सी, he loves coding, उसनों coding बहुत पसंद है, whenever I visit him, जदो भी मैं उसनों विजट कर दी हां, या फिर करदा हां, he is always practicing coding in various computer languages, ओह हमेशा की कर रहा हुंद है, coding दे प्राक्टिस कर रहा हुंद है, in various computer languages, अलाग लाग computer languages दे विच, and I believe that this is a primary reason regarding his shy nature, ते मैं क्या बिलीव कर दी हां, कि ए ही, कि यह हुजा primary reason है, कि यह हुजा है, एक shy nature दा इंसान है, I always advise him to open up a little, मैं हमेशा उसनों अद्वाइस कर दी हां, या फिर कर दा हां, कि तू थोड़ा जा open up हो, and tell him to at least hang out with his, guys यते यूर कर लियो, and to at least hang out with your friends, ते मैं उसनों क्या कहना है, कि तू अटलिस अपने दोस्ता नाल के थोड़ा बाहर जाया कर, ठीक है, because I believe that, क्योंकि मैं क्या मन दी हां, that this is very important, कि यह बहुत जरूरी है, not only to keep oneself fresh, but to break the monotony of life as well, सिरफ आपने अपनों फ्रेशन अप करन लई ही नहीं, ठीक है, बात कादे लई, जोड़े अपनी, you know, life ती monotony है, मतलब इक रूटीन बनी हुं दिया, सुभा उठना, breakfast करना, फे कामते चले जाना, या study करना, अगर कोई student है, देना कि खाना, पीना, सोना, जो भी मतलब इक सेम रूटीन है, तीक है, अपनी लाइफ तीक मोनोटोनी हुं दिया, ठीक है, इस वस एक क्यू काड़ गाई, आप तो नू अच्छा लग्या हुएगा क्यू काड़, फिट सो, फ्लीज दी लाइक बटन, और बाकी दे क्यू काड़ भी गाज बहुत जल्दी अपलोड हो जानगे, मेरे चानल दे, इवेन एक क्यू काड़ सास्तो नू शामी तक होर मिल जेगा, ठीक है, मेरे चानल नहों दक सब्सक्राइब नहीं कीता, दो हुने कर लो, मिल दे नेक्स्ट वीडियो दे वेच, तिल देन टेक केर सी जा, बाबाई,